छोटे शहर में डॉक्टर का अभाव आम बात है। ऐसे में छोटी बड़ी इलाज के लिए सरकारी हॉस्पिटल ही आम पब्लिक के लिए राहत देती है। निधि कई दिनों से जोड़ों के दर्द से पीड़ित थी। सामने एक डॉक्टर थे जो जनरल फिजिशियन थे। बेचारी उसी से दिखाकर दवा ले रही थी, मगर आराम नहीं हो रहा था। धीरे धीरे परेशानी जब ज़्यादा बढ़ गई तो उसके पति गौरव शरण उसे पटना जैसे बड़े शहर में इलाज कराने की सोच ट्रेन में रिजर्वेशन कराने की बात उनसे कही, परंतु निधि को कई घंटों का सफ़र स्थिति में असंभव लगा। वह तैयार नहीं हुई। तब गौरव शरण पता किए तो कोई उन्हें सरकारी हॉस्पिटल में फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर होने की बात बताई। गौरव शरण किसी तरह से निधि को लेकर हॉस्पिटल पहुँचे। हॉस्पिटल में मरीजों की लंबी कतार, कोई वायरल फीवर का शिकार, कोई आँख, कान, नाक तो कोई कमर दर्द, सिर दर्द, मतलब जितने लोग उतनी रोग। अब इस लंबी कतार में खड़े होकर नंबर लगाना निधि के लिए असंभव था। गौरव शरण बेचारे पुरुषों की कतार में खड़े हो अपनी बारी की प्रतीक्षा करने लगे। लगभग आधे घंटे बाद उनकी नंबर लगी तो वे चिट्ठा में दिए डॉक्टर और रूम नंबर की तरफ़ भागे, मगर वहाँ भी लंबी लाइन। वे सोच रहे थे, सच आज डॉक्टर का कितना अभाव है। उनसे शहर में अब सरकारी डॉक्टर तो हॉस्पिटल में सिर्फ़ ड्यूटी निभाते हैं, चंद सेकंड या एक मिनट से ज़्यादा भी वह किसी को नहीं दे पाते। हाँ क्या हुआ सर? मैडम दो दिन से बुखार है। अभी मरीज़ बात भी पूरा नहीं कर पाता, वह दवा लिखते हुए कहते, दवा मिल रहा है, वहाँ जाकर दवा ले ले लो। रोज अवाक, अरे डॉक्टर पूरी बात तो सुनते। तभी तैनात गार्ड का कर्कश स्वर, हटो हटो, अब दूसरे मरीज़ की बारी है। यह सब देख सुन गौरव शरण सोचने लगे, क्या इस तरह निधि का इलाज हो पाएगा? तभी निधि के नाम की पुकार हुई। गौरव शरण तुरंत उसको लेकर अंदर पहुँच गए। डॉक्टर ने पूछा, क्या हुआ? सर एक महीने से दर्द। अभी गौरव अपनी बात पूरी करते कि डॉक्टर पर्ची काटते हुए बोले, दवा। इस बार गौरव शरण डॉक्टर की बात काटकर बोले, सिर निधि को उठने बैठने में तकलीफ़ है, आप उसे थेरेपी दें। शायद उस डॉक्टर के सामने आज गौरव शरण पहला बंदा था जो थेरेपी के बात के थे। डॉक्टर उन्हें ऊपर से नीचे तक देखते हुए बोला, इसके लिए आपको कल आना होगा। उसी समय बिना क्यों में लगे एक नेताजी आए। साथ में उनके सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए जनरक्षक थे। बाहर कतार, अंदर निधि और गौरव शरण अपनी व्यथा लिए, मगर सब कुछ छोड़ छाड़ वह डॉक्टर उस नेता की खिदमत में जुट गया। सरकारी अंगरक्षक को देख कतार में खड़े लोग आपस में कानाफूसी करने लगे, यह एमएलए है, नहीं कोई चेयरमैन होगा, नहीं कोई बड़े बड़ा नेता है, तभी तो डॉक्टर अंगरक्षक दिए हुए हैं। हाँ सही में देखो तो डॉक्टर कैसे उसकी खिदमत में लग गया। एक अन्य कह रहा था, पूरा सरकारी अमला इन नेताओं का गुलाम है, इन्हें नेताओं की चाकरी के लिए ही नियुक्त किया गया है। आम पब्लिक तो भेड़ बकरी है, शेर तो ये नेता हैं। अंदर बैठी निधि को नेता के सामने रहना उचित नहीं लगा। वह बाहर निकलने लगी। तभी गौरव शरण बोले, बैठो। उनके शब्द सुनकर डॉक्टर भी सोच में पड़ गया। नेता के सामने खड़ा रहना सबके लिए संभव नहीं है। शायद ये बंदा भी भविष्य का नेता तो नहीं।
गौरव शरण बोले, सर थोड़ा हम पर भी ध्यान दें, नेताजी को बदनामी का डर है। कुछ इशारा किए, डॉक्टर निधि को थेरेपी दे छुट्टी किया। उसके बाद लगभग आधा घंटा पब्लिक कतार में और बिना कतार के सीधे प्रवेश किए हुए नेताजी को डॉक्टर साहब साहब नहीं डॉक्टर थेरेपी देने में व्यस्त रहा। सच आज का पूरा सरकारी तंत्र नेताओं की खिदमत के लिए ही। चुनाव के वक्त जनता की फिक्र करने वाले नेता अपनी सुविधाओं को त्याग कर कभी कतार में खड़े होने की जरूरत करे, तभी उन्हें आम नागरिक की परेशानी समझ में आएगी, वरना प्राइवेट नर्सिंग होम में जनता की जेब कटती रहेगी। यह कहानी श्रीमती कांति कीर्ति द्वारा लिखी गई है। पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।